नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में, दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे ये जो मार्केट में एटमॉस्फेयर चल रहा है और कह सकते हैं अब ऑलमोस्ट पिछले दो तीन दिन से तो छुट्टी थी और मार्केट थोड़ा साइडवेज था और आज पहला ट्रेडिंग सेशन था और कह सकते हैं एक न्यू ईयर ट्रेडिंग सेशन था, तो निफ्टी ऑलमोस्ट डे लो के आसपास जाके क्लोज हुआ है। लेकिन अगर प्रोविजनल क्लोजिंग की बात करें तो वो ऊपर ही आई है, बट इसने almost day high day low दोनों ही यहाँ पे टच किए थे। इस चीज़ को हम समझेंगे। तो इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं और समझेंगे कि कल का ट्रेडिंग सेशन कैसा रह सकता है। सबसे पहले देखो, आप सभी लोगों को हैप्पी न्यू ईयर है और नया साल ये आपके लिए अच्छा रहे। कल मैंने एक वीडियो डाला था थ्री कॉमन मिस्टेक, जिसमें मैंने आपको एस एस के बारे में बताया था। तो बहुत सारे लोगों ने मेरे को व्हाट्सएप किया था और मैसेज किया था कि वहाँ पे कुछ अकाउंट ओपनिंग फ़ीस लग रही है। तो मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप वहाँ पे P Y one one eight code use करते हो, रेफरेंस इंट्रोड्यूसर कोड में आप जाके P Y one one eight code अगर आप यूज़ करते हो तो आपकी कोई फ़ीस नहीं लगेगी, ठीक है। अकाउंट ओपनिंग फ़ीस कोई नहीं लगेगी अगर आप इस कोड को यूज़ करते हो, ठीक है ना। कोड है P Y one one eight, ठीक है ना। फटका जो फॉर्म होता है, फटका वाला जो कॉलम होगा वहाँ पे आपको नीचे की तरफ राइट कॉर्नर में आपको मिल जाएगा। वहाँ पे आपको P Y one one eight code अगर आप करोगे तो आपकी जो भी अकाउंट ओपनिंग फ़ीस आपकी चार्जेस हो रही है फोर हंड्रेड या सिक्स हंड्रेड रुपीज़, वो आपकी वेव ऑफ हो जाएगी, वो आपके कोई चार्जेस नहीं लगेंगे, ठीक है। इतना आप क्लियरली समझ लीजिए, ठीक है। अब मार्केट को समझते हैं। सबसे पहले हम निफ्टी को समझते हैं, निफ्टी का स्ट्रक्चर देखते हैं, क्योंकि जनवरी मंथ है और जनवरी मंथ मोस्ट प्रॉब्ली वॉलेटाइल होता है, थोड़ा सा विक्स भी जंप करता है क्योंकि आप बजट के नियरेस्ट जाओगे और as per the last seven years data अगर आप देखोगे तो जनवरी मंथ में एक करेक्शन भी आ जाता है, ठीक है ना। वो करेक्शन अराउंड आपका चार परसेंट से लेके नौ परसेंट के बीच में रहता है। अगर मैं हाई टू लो की बात करूं, क्लोजिंग बेसिस पे अगर देखा जाए तो वो भी अराउंड तीन से चार परसेंट का रहता है, ठीक है। अब हमें यहाँ पे निफ्टी का स्ट्रक्चर समझना है। ऑलरेडी एक दिन निकल चुका है, आपको पता है निफ्टी की एक्सपायरी 25 जनवरी को आपकी निफ्टी की एक्सपायरी होगी, तो कहीं ना कहीं आप ज़्यादा ट्रेडिंग सेशन नहीं है, आपको अराउंड देख सकते हैं अगर 18 या 19 ट्रेडिंग सेशन आपको ट्रेड करने के लिए मिलेंगे। ये 18 से ट्रेडिंग सेशन में 8 से या 10 ट्रेडिंग सेशन में काफ़ी बड़े-बड़े एक्शन हो सकते हैं, उस पर थोड़ा सा फोकस करना है। सबसे पहले निफ्टी का ये 30 मिनट चार्ट लगा है, तो थोड़ा सा मैं आपको निफ्टी का स्ट्रक्चर आपको बता देता हूँ कि अभी जो स्ट्रक्चर बना हुआ है वो इस तरीके से बना हुआ है कि ये आपके पास एक ट्रेंड लाइन है जिस पे इसने लास्ट टाइम सपोर्ट लिया था और यहाँ से इसने पूरा एक मूवमेंट करके ये जो फॉल आया था इसको इसने रिकवर कर दिया था, ठीक है। अगर हायर साइड पे आप देखोगे तो हायर साइड पे भी एक ट्रेंड लाइन है जिसको मैंने थोड़ा सा मार्क किया हुआ है और एक चैनल इस तरीके से ये बना हुआ है, ठीक है।
आपको ये चैनल दिख गया यहाँ पे, इस तरीके से ये चैनल बना हुआ है। इस लेवल के आसपास से ये गिरा था यहाँ पे और ये कंटिन्यूसली यहाँ पे रेजिस्टेंस ले रहा था। आज भी ऑलमोस्ट इस लेवल के आसपास गया, वहीं से ही एक सेल ऑफ देखने को मिला था। अब अगर आप इस लाइन को थोड़ा सा एक्सटेंड कर लोगे, इस तरीके से आप एक्सटेंड कर लो, ठीक है। अगर आप थोड़े से समझदार हो तो नीचे के लेवल में आपको ये दिख रहा है, यहाँ पे क्या है, इस चैनल का लोअर हैंड में बहुत बड़ी जगह है। अगर आप इस लेवल को देखते हो तो मोटा मोटा इक्कीस हज़ार तीन सौ और अभी ये ट्रेड कर रहा है इक्कीस हज़ार सात सौ, तो करीब करीब चार सौ पॉइंट का एरिया यहाँ पे बना हुआ है। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। मैं ये नहीं बोल रहा कि ये कल ही गिर जाएगा या फिर सेल ऑफ आ जाएगा, बट चांसेस वेरी हाई कि ये तीन से चार दिन के अंदर ये नीचे के लेवल पे आ सकता है, धीरे धीरे करके। हो सकता है शार्पली भी आ जाए क्योंकि मार्केट बहुत चला हुआ है, प्रॉफिट बुकिंग आई नहीं है, सिर्फ एक ही बार ही आई थी, उसके बाद फिर ये बाइंग में कन्वर्ट हो गया था। तो यहाँ से अगर प्रॉफिट बुकिंग आएगी तो थोड़ी सी शार्पली ही आएगी, स्लो नहीं आएगी, क्योंकि स्लो प्रॉफिट बुकिंग आएगी तो बाइंग में कन्वर्ट हो जाएगी, ठीक है ना। तो थोड़ा सा शार्पली आएगी, जैसे कि आज के ट्रेडिंग सेशन में आपको देखने को मिली थी एंड ऑफ द डे में, ठीक है। तो थोड़ा सा आपको अलर्ट रहना है ऊपर के लेवल पे, ये पॉइंट आप क्लियरली समझ लीजिए। अब कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए सिंपल सी चीज़ है, एक लेवल है, उस लेवल के नीचे जाएगा तो हम इसको ज़रूर सेल करेंगे। और लेवल है आपका ये, क्योंकि ये मल्टीपल टाइम टेस्ट हो चुका है। अगर आप देखोगे ये लेवल मल्टीपल टाइम टेस्ट हो चुका है, क्योंकि आपने यहाँ पे इसको टेस्ट, यहाँ पे ये सपोर्ट लिया, ऊपर गया, ठीक है, फिर ये इसने सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गया, फिर इसने सपोर्ट लिया, फिर ऊपर चला गया, फिर आज खुला, फिर सपोर्ट ले लिया, फिर ऊपर चला गया और फिर इसने इसी लेवल पे सपोर्ट लिया है। तो लेवल क्या है, बहुत एक दो तीन चार पाँच बार टेस्ट हो चुका है। तो अगर कल ये नीचे की तरफ निकलता है तो फिर ये यहाँ पे ज़्यादा कुछ होल्ड नहीं करने वाला। इसके बाद जो नेक्स्ट इसके पास सपोर्ट आएगा वो आएगा इक्कीस छः सौ, इक्कीस छः सौ ब्रेक होता है तो फिर आपके पास जो लेवल होगा वो इक्कीस हज़ार पाँच सौ साठ का होगा। मोस्ट प्रॉब्ली यहाँ से ये जो गिरेगा तो अराउंड इक्कीस हज़ार पाँच सौ तक चला जाएगा। ये पॉइंट आपको क्लियरली ध्यान में रखना है क्योंकि यहाँ पे ये गैप है, ठीक है। ये पॉइंट आपको क्लियरली समझना है। तो इक्कीस हज़ार सात सौ के नीचे आपको इसको सेल करना है। जब तक इक्कीस सात सौ के ऊपर ट्रेड कर रहा है तब तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब इक्कीस सात सौ ब्रेक होता है तो आप इसको डेफिनेटली ज़रूर सेल करिएगा, क्योंकि साठ से सत्तर पॉइंट तो ये बहुत फास्ट गिर जाएगा। बस कल की कंडीशन यही है कि कल ये खुलते ही सेलिंग में ना जाए, लेट देम खुले, थोड़ा सा टाइम पास करे, उसके बाद ये नीचे आना स्टार्ट करे तो ज़्यादा बेटर है, ठीक है। तो निफ्टी का आपको यहाँ पे क्लियरली व्यू समझ में आ गया होगा। बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं तो देखो बैंक निफ्टी का भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पे इसका थर्टीन मिनट चार्ट मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सेम इसी टाइप का पैटर्न यहाँ पे भी बना हुआ है। अगर आप थोड़ा सा फोकस करोगे तो ये चैनल है, चैनल के लोअर एंड पे ये धीरे धीरे शिफ्ट हो रहा है। तो फोर्टी एट थाउजेंड के नीचे हम इसको सेल करेंगे। अगर फोर्टी एट थाउजेंड ब्रेक होता है तो ये हम इसको सेल करेंगे। नीचे हमारे पास जो टारगेट होना चाहिए वो सीधा सीधा होगा हमारे पास फोर्टी सिक्स हंड्रेड का, ठीक है ना। ये टारगेट हम लेके चलेंगे, ठीक है, ये टारगेट हम लेके चलेंगे। और हो सकता है कि ये थोड़ा सा और नीचे की तरफ धीरे धीरे श्रिंक होना स्टार्ट होगा, तो क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग आएगी तो जाहिर सी बात है कि थोड़ा सा ऊपर के लेवल पे यहाँ पे बजट से पहले थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग ज़रूर देखने को मिलेगी। तो 48,000 के नीचे सीधा सीधा 400 पॉइंट है, थोड़ा सा बड़ा टारगेट लेके चलिएगा। हाँ, ऊपर के लेवल पे बाइंग का मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं है, ये ध्यान में रखिएगा। बाइंग आप अपने मन से करिए। अगर आपको सेल करना है तो आप इस लेवल के नीचे सेल कर सकते हो। निफ्टी में आपका 21,700 का लेवल है, बैंक निफ्टी में 48,000 के नीचे का लेवल है, ठीक है। ये पॉइंट आपको समझ में आ गया। अब कल है फिन निफ्टी की एक्सपायरी, तो उसको भी देख लेते हैं। तो फिन निफ्टी का हम लगा लेते हैं। तो यहाँ पे देखो फिन निफ्टी में अगर हम ये सब हटा देता हूँ मैं ताकि आप, ठीक है, फिन निफ्टी में अगर आप देखोगे तो ये थर्टी मिनट चार्ट है, ठीक है। अगर आप ये देखोगे तो यहाँ पे इसने मूवमेंट यहाँ पे हाई बनाया, उसके बाद इस हाई को क्रॉस नहीं कर पाया। दूसरी चीज़ है, अगर आप थोड़ा सा यहाँ पे इस ट्रेंड लाइन को खींचोगे, ठीक है, ये ट्रेंड लाइन खींचोगे इस तरीके से, तो ये सिचुएशन बनेगी। तो ये इस ट्रेंड लाइन के क्लोज आ रहा है, और अगर ये देखोगे तो आप ये चैनल भी आपका इस तरीके से बनता हुआ दिखाई देगा अगर आप इसको मिला लोगे तो। कहीं ना कहीं ये कल 21,300 के आसपास जा सकता है। अगर सेलिंग में ये जाता है 21,300 या फिर 21,200 तक जा सकता है, तो इसमें हम थोड़ा सा फोकस कर सकते हैं, ये ध्यान में रखिएगा। क्यों? क्योंकि ये इसने सेकंड हाफ में जब ये क्लोजिंग में ये गिरा नीचे है, लेकिन इसकी जो प्रोविजनल क्लोजिंग आई है वो आपकी कहाँ पे आई है, अगर आप देखोगे तो हॉरिजॉन्टल लाइन यहाँ पे प्रोविजनल क्लोजिंग है, ठीक है ना, इस लेवल पे। तो ये जो एक्स्ट्रा प्रोविजनल क्लोजिंग है कहीं ना कहीं यहाँ पे सेलर्स दोबारा से इसको टारगेट कर सकते हैं, तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है। और अगर इसको टारगेट किया तो फॉलोअप में ये नीचे भी जा सकता है, 21,300 का हम टारगेट यहाँ पे मान सकते हैं, ठीक है। तो अगर कोई भी कल नेगेटिव प्राइस एक्शन बनता है तो आप इसकी इक्कीस तीन सौ या फिर इक्कीस तीन सौ पचास की पुट लेके या जो भी आपको ठीक लगती है उसको आप लेके एक बार ट्रेड कर सकते हो। रेजिस्टेंस के तौर पे देखा जाए तो इसके लिए जो रेजिस्टेंस होना चाहिए वो 21,500 का लेवल एक रेजिस्टेंस का काम कर सकता है, क्योंकि इसने काफ़ी देर यहाँ पे ये कह सकते हैं इस लेवल को बहुत यहाँ पे बहुत देर बाद इसने इसको निकाला था और फिर ये वन वे में नीचे आ गया है और प्रोविजनल क्लोजिंग ऊपर आई है। तो अगर ये फॉलोअप में सेलिंग में गया तो फिर एक इंडिकेशन मिलेगा मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग आने का, क्योंकि पिछले ऑलमोस्ट अगर आप निफ्टी का चार्ट देखो तो के तो ये देखो निफ्टी का चार्ट में आपको यहाँ पे देख डे चार्ट पे अगर आप जाओगे तो इस तरीके से डे चार्ट है आपका, और डे चार्ट पे आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि ये एक शार्प आया था, उसके बाद इसने कंटिन्यू यहाँ पे एक रिकवरी दिखाई थी। और अब जो एक चैनल है इस चैनल के ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन पे हम प्ले कर सकते हैं। तो ब्रेकआउट देने की कोशिश करी इसने लेकिन सस्टेन नहीं कर पाया। तो उसका मतलब क्या है कि अगर ये ब्रेकडाउन देगा तो चांसेस वेरी हाई कि ये सस्टेन कर सकता है। तो सस्टेन कर गया तो फिर सीधी सीधी से जो टारगेट है वो 21,500 का लेके चल सकता हूँ मैं एक दो दिन में, जो कि आपको देखने को मिल सकता है। और इक्कीस पाँच सौ के नीचे फिर 21,200 की बात होगी। फिलहाल तो जो सिचुएशन दिख रही है वो है बहुत बड़ी सेलिंग आ गई तो उसका कोई व्यू नहीं है, बट जो लेवल टू लेवल की बात करूँ तो लेवल टू लेवल के हिसाब से इक्कीस सात सौ के नीचे अगर ये जाता है तो फिर आपको अराउंड इक्कीस छः सौ की गिरावट और इक्कीस पाँच सौ पचास की गिरावट देखने को मिल सकती है। ये पॉइंट आपको ध्यान में रखना है क्योंकि ये जो लेवल है मल्टीपल टाइम टेस्ट हो चुका है, तो अगर आप इसे ये गया तो थोड़ा सा शार्पली ये नीचे जा सकता है, ठीक है। तो निफ्टी हो गया, बैंक निफ्टी हो गया, Fin Nifty हो गया, तीनों इंडेक्स मैंने आपको बता दिए हैं यहाँ पे। तो कल आप इस एनालिसिस को यहाँ पे यूज़ कर सकते हो अगर आपका शॉर्ट करने का व्यू है तो। नहीं तो हो सकता है बहुत से लोग बोलें कि अरे आप तो शॉर्ट ही बोल रहे हो, हम हम तो शॉर्ट, हम तो फंस गए थे, मार्केट ऊपर चला गया, ये हो गया, वो हो गया, फलाना हो गया। अगर आपका शॉर्टिंग का व्यू है तो ही आप सेल करिएगा, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं है। आपका जो व्यू होता है उसके हिसाब से आप काम कर सकते हैं। मेरे को थोड़ा सा मार्केट यहाँ से थोड़ा सा नेगेटिव दिख रहा है, इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा इसने यहाँ से एक वन वे रैली दिखा चुका है। और अगर आप टॉप पे देखोगे तो ये एक एम पैटर्न भी यहाँ पे कंप्लीट सा होता हुआ दिखाई दे रहा है और ये इसका एक ब्रेकडाउन लेवल है, अगर आप पैटर्न यहाँ पे समझ सकते हो तो। तो यहाँ से प्रोविजनल क्लोजिंग ऊपर आई है तो ये ब्रेकडाउन देगा, तो फिर चांसेस वेरी हाई कि इक्कीस हज़ार पाँच सौ इसका नेक्स्ट टारगेट हो सकता है। हो सकता है इसके नीचे भी चला जाए क्योंकि सेलिंग जो आती है वो हमेशा शार्प आती है और बाइंग जो आती है वो थोड़ी स्लो स्लो धीरे धीरे आती है। तो अगर आपने पुट साइड पे पोजीशन पकड़ ली और अगर आपके फेवर में मार्केट चला गया तो चांसेस वेरी हाई कि आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट यहाँ पे मिल सकता है, ठीक है। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।